गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम आरोह भाग एक से मीरा बाई जी के पद लेकर के आए हैं, जो हमारे काव्य खंड का दूसरा पाठ है, कविता है। सबसे पहले हम यहाँ पर कवयित्री मीरा जी के जीवन के बारे में जानना चाहते हैं। मीरा भक्तिकालीन कृष्ण काव्य धारा की श्रेष्ठ कवयित्री हैं। इनके आराध्य श्री कृष्ण जी हैं। मीरा का जन्म चौदह सौ अट्ठानवे में माना जाता है। बाल्यावस्था में ही इनकी माता चल बसी थी, इसलिए इनके पितामह राव दादू जी ने इनका पालन पोषण किया। मीरा जी धार्मिक प्रवृत्ति की थी। बचपन से ही साधु संतों की संगति और दर्शनों के कारण इनके हृदय में भगवत भक्ति के अंकुर फूट पड़े। बारह वर्ष की आयु में इनका विवाह मेवाड़ के महाराणा सांगा के ज्येष्ठ पुत्र भोजराज से हुआ। मीरा अधिक दिनों तक दाम्पत्य जीवन का सुख न भोग सकी और वो विधवा हो गई। साधु संतों की संगति में उनका जीवन बीतने लगा। उनके व्यवहार से रुष्ट होकर महाराणा सांगा की मृत्यु के पश्चात मीरा पर घर वालों के अत्याचार बढ़ गए। परिणाम स्वरूप मीरा ने घर को त्याग दिया और वैरागिनी होकर साधुओं की मंडलियों के साथ वृंदावन चली गई। वहाँ से द्वारका धाम पहुंचकर श्री रणछोड़ जी के मंदिर में भगवत भजन का आनंद लेने लगी। इन्होंने कुछ अपनी रचनाएँ लिखी। नरसिंह जी रो मोहरो, गीत गोविंद की टीका, मीरानी गरबी, मीरा के पद और फुटकर पद आदि मीरा के रचनाएँ हैं। इन्होंने कम से कम 200 के लगभग फुटकर पद लिखे। कुछ विद्वान उनकी संख्या ज़्यादा भी बताते हैं। भारतीय भक्त कवियों में मीरा का प्रमुख स्थान है। सूरदास की भांति मीरा की भक्ति भी माधुर्य भाव की है और वे पूरी तरह से श्री कृष्ण की भक्ति में लीन हो गई हैं। मीरा के काव्य में श्रृंगार वर्णन हुआ है। मीरा के काव्य में संयोग की अपेक्षा वियोग पक्ष को अधिक स्थान मिला है। विरह दृष्टि, विरह की दृष्टि से मीरा का स्थान संपूर्ण हिंदी साहित्य में श्रेष्ठ है। इन्होंने अपनी रचना पदों में लिखी है, जो राजस्थानी भाषा का प्रयोग किया। कहीं कहीं पर ब्रज और गुजराती भाषा का भी प्रयोग हुआ है। इन्होंने अलंकारों का भी प्रयोग किया है। यहाँ पर इनका पहला पद है, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों ना कोई, जाके सिर पर मोर मुकुट मेरो पति सोई। छाड़ी दई कुल की कानी, कुल की कानी कहा करिए कोई, संतन ढिंग बैठ बैठ लोक लाज खोई। असवन जल सींची सींची प्रेम बेली बोई, अंततः बेली फैल गई आनंद फल होई। दूध की मथनिया बड़े प्रेम से बिलोई, दधी मथी घृत काढ़ लियो डारी दई छोई। भगत देख राजी हुई जगत देख रोई, दासी मीरा लाल गिरधर तारो अब मोही। प्रस्तुत पद में मीराबाई जी ने संसार को देखकर बहुत दुखी हृदय से वर्णन किया है। मीरा अत्यंत एक निर्भीक और स्पष्ट रूप से कहती हैं कि मेरे तो गिरधर गोपाल हैं, मेरे तो इस संसार में गिरधर गोपाल हैं, दूसरा न कोई। मेरे वो गिरधर गोपाल है जिनके सिर पर मोर मुकुट है, वही मेरे पति हैं, यानी कि वही मेरे सब हैं, उसकी उनके बिना मेरा यहाँ पर कोई नहीं है। छाड़ दई कुल की कानी कहा करी कोई, उसे छोड़कर मेरा अन्य माता पिता भाई बहन सगा संबंधी कोई नहीं है। मैंने सबको त्याग दिया है। संतन ढिंग बैठ बैठ लोक लाज खोई, मुझे तो केवल श्री कृष्ण का सहारा है। मैंने कुल की मर्यादा का त्याग कर दिया, अब भला मेरा कोई क्या बिगाड़ लेगा। मेरे रक्षक तो केवल भगवान हैं। मैंने माया से विरक्त होकर संतों के संग बैठकर सही रास्ता चुना है। अंसवन जल सींची सींची प्रेम बेली बोई, मैंने तो अश्रु जल से सींच सींच कर प्रेम की बेली बो दी है, जो इस समय बहुत बढ़ चुकी है। अब तो बेली फैली गई, अब आनंद फल हुई। अब तो वो बेल इतनी फैल गई है कि अब उस बेल पर, प्रेम बेल पर आनंद रूपी फल लगने लगे हैं। अर्थात मीरा को प्रभु श्री कृष्ण में आनंद की अनुभूति होने लगी है। दूध की मथनियाँ बड़े प्रेम से बिलोई। मीराबाई फिर कहती हैं कि मैंने मथानी डालकर दही को बड़े प्रेम से बिलोया है। मैंने उसमें से मक्खन निकाल लिया और छाछ को छोड़ दिया, यानी कि डारी दही छोई। मैंने उसमें से मक्खन निकाल लिया और छाछ को डाल दिया। कहने का भाव है कि मैंने खूब सोच समझकर विचार करने के बाद निष्कर्ष निकाला कि ईश्वर की भक्ति इस संसार का सार तत्व है और शेर से सांसारिकता छाछ के समान है। मैं भक्तों को देख कर के प्रसन्न होती हूँ, भक्ति देख राजी हुई। मैं भक्तों को देखकर प्रसन्न होती हूँ और इस जगत को देखकर रोती हूँ जो माया के मोह में फंसा हुआ है। दासी मीरा लाल गिरधर तारो अब मोही। मीरा अपने प्रभु श्री कृष्ण से प्रार्थना करती है कि हे प्रभु, मैं आपकी दासी हूँ, अब मेरा उद्धार करो और मुझे इस संसार सागर से पार करो। निम्न पंक्तियों में संपूर्ण पद संगीत पर आधारित है। प्रेम बेली, आनंद फल, इनमें यह रूपक अलंकार है। संपूर्ण पद में अनुप्रास अलंकार की छटा है। बैठी बैठी सींची सींची में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। यह पद संगीत और मधुरता का मनोरम चित्रण है। राजस्थानी भाषा का शब्द, शब्दों का प्रयोग हुआ है। यहाँ पर दूसरा पद, पग घुंघरू बाँध मीरा नाची रे, मैं तो मेरे नारायण सु आपी हो गई साची। लोग कहे मीरा भई बावरी, न्यात कहे कुल नासी। विष का प्याला राणा भेजा, पीवत मीरा हँसी। मीरा के प्रभु गिरधर नागर, सहज मिले अविनाशी। प्रस्तुत पंक्तियों में मीरा ने बताया कि प्रभु लीला भक्ति में इतनी लीन है कि समाज की परवाह किए बिना अपने पैरों में घुंघरू बांधकर मीरा नाचने लगी। मीरा कहती हैं, मैं अपने नारायण की हूँ, मैं अपने नारायण की हूँ। इतनी लीन होकर नाचती हैं और उनके दर्शन के बिना स्वयं उनके सामने सच्ची हो गई हैं। लोग कहें मीरा हई बावरी, लोगों ने कहा कि मीरा तो बावली हो गई है, पागल हो गई है। समाज की दृष्टि में विवाहिता मीरा का श्री कृष्ण से प्रेम में ऐसे नाचना अनुचित है। उसके संबंधियों ने उसे कुल का नाश करने वाला कहा। लोग कहें मीरा, लोगों ने मीरा को बावली कहा और उसके घर परिवार वालों ने उसे कुल का नाश करने वाली स्त्री बताया। इसके अनुसार मीरा के आचरण से कुल की मर्यादाएँ नष्ट हो गई। मीरा श्री कृष्ण की भक्ति से ईर्ष्यावश राणा ने उसे विष का प्याला भेजा, जिस विष को प्याले को पीकर मीरा जोर से हंसने लगी। मीरा ने उसे अमृत समझकर पी लिया। मीरा कहती हैं, मेरे प्रभु तो पर्वत को धारण गिरधर नागर, मेरे प्रभु तो पर्वत को धारण करने वाले श्री कृष्ण हैं, वे अनश्वर हैं, वे अपने भक्तों को सहज रूप से मिल जाते हैं। कहने का तात्पर्य है कि जो भी सच्चे मन से ईश्वर को प्रेम करता है वे उसे बड़ी आसानी से मिल जाते हैं। निम्न पंक्तियों में राजस्थानी भाषा का प्रयोग हुआ है। इस पद्यांश में मीरा ने श्री कृष्ण के प्रति गहरा प्रेम व्यक्त किया है। शांत रस का वर्णन है। संपूर्ण पद गेय पद है, यानी गीत पर आधारित है। भाषा प्रसाद गुण संपन्न है। बच्चों, मुझे पूर्ण आशा है कि आपको ये मीराबाई के पद समझ आए होंगे। इसके प्रश्न उत्तर याद करने हैं, बहुविकल्पीय प्रश्न भी याद करने हैं और अभ्यास वाले भी करने हैं। बाकी यदि आपका कोई प्रश्न है तो आप स्कूल के व्हाट्सएप नंबर पर अपना प्रश्न छोड़ दें।